Okay, so most welcome guys in Mohalbulls. So just play this side. So जैसे कि आपने वीडियो का थंबनेल देखा होगा कि Nifty BANKNifty इनके जो लॉट साइज है इनके अंदर कुछ चेंजेस आ रहे हैं। तो चेंजेस क्या आ रही है, nse की साइड के ऊपर ऑफिशियली ये आया कि जो जुलाई मंथ हमारा रहेगा अभी, तो जुलाई मंथ के अंदर ये लॉट साइज क्या रहेंगे हमारे रिवाइज हो जाएंगे। इन द सेंस ऑफ कि जो BANKNifty के लॉट्स हैं उसके अंदर चेंजेस आएगा। अभी ऐसा नहीं कि सभी के अंदर आए। Nifty के अगर अब, अब हम जो पर लॉट साइज ऑफ 50 का है तो बाद में 50 का रहेगा, बट जो BANKNifty का वो 25 से अभी 15 का लोट हो जाएगा। बाकी फिन Nifty का सेम है, मिड कैप जो हमारा Nifty है उसका भी सेम है। तो अभी यहाँ पे एक चीज आती है कि क्या हमें इस चीज का बेनिफिट रहेगा या नहीं रहेगा, तो उसी चीज के ऊपर हम डिस्कशन करते हैं, व्हाइट बोर्ड के ऊपर आ जाते हैं। तो यार इस चीज का जो फायदा रहेगा, अभी कुछ टाइम पहले nse ने अपना थोड़ा सा सर्वे वगैरह किया था, सर्वे वगैरह ने, तो यहाँ वहाँ पे बताया गया था कि अभी जितने भी अभी जो नए ट्रेडर आए हैं मार्केट के अंदर, वो ज्यादातर क्या करते हैं, ऑप्शन Trading करते हैं मोस्टली, फर्स्ट थिंग, ठीक। जो बिगनर आ रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, ऑप्शन Trading कर रहे हैं। और दूसरी चीज क्या थी कि उनमें से 95% जो ट्रेडर है वो अपना लॉस कर रहे हैं, पहली चीज, ठीक। तो जब हम इनके लॉट साइज के अंदर थोड़ी सी कमी करेंगे तो वहां पे क्या है कि हमारा जो मान के चलिए अभी जो 25 का लॉट है तो ऑलमोस्ट हमें उस लॉट को बाय करने के लिए कम से कम 7 से लेके 8,000 का कैपिटल यूटिलाइज होता है। अब अगर हम इस लॉट को 15 का कर देंगे तो यहाँ पे जो कैपिटल यूटिलाइजेशन होगा वो 4-5 हजार के आसपास मिनिमम आएगा। तो इससे क्या होगा कि एक तो जो नए ट्रेडर है वो अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो अच्छा समझ के करता है तो उनके लिए आसानी रहेगी अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मैनेज करने के लिए। वो कैसे? क्योंकि अगर लॉट साइज छोटे होंगे तो वो अपनी क्वांटिटी छोटी रख सकते हैं। क्वांटिटी छोटी रखने से क्या होगा कि उनका लॉसेस के अंदर कमी आएगी। मान के चलिए किसी ट्रेडर के पास 15,000 कैपिटल है, ठीक, वो एक लोट बाय करता है, अगर 25 का लोट है फॉर एग्जांपल BANKNifty का, तो आराम से BANKNifty के अंदर 1200, 1000 इसके आसपास का आराम से उसका क्या है एक एसएल बनता है आराम से। प्रॉफिट की बात करूं टारगेट तो 1500, 1000 इसके आसपास के उसके क्या रहते हैं प्रॉफिट्स रहते हैं, और 1200 से लेके 1000 का उसका लॉस रहता है। अगर इसके अकॉर्डिंग मैं बात करूं तो 15,000 का ये ऑलमोस्ट 10% के आसपास चला गया। मान के चलो एक बिगनर ट्रेडर अपना सीख के ट्रेड ले रहा है तो वहां पे उसको ऑलमोस्ट 10% 8% के आसपास उसकी कैपिटलाइजेशन एक ट्रेड के अंदर ही चली गई, तो वहां पे तो वो ऑप्शन Trading नहीं कर पाएगा। अभी सिमिलरली अगर मैं इस चीज को छोटा कर दूं, प्रेजेंटली अभी जो लॉट साइज है, लॉट साइज को अगर मैं हम छोटा करते हैं, ये न्यू ट्रेडर के लिए जो सीख रहा है, अभी नया है मार्केट के अंदर, उसके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अभी अगर 15 का लोट रहेगा तो सबसे पहली बात हमारा जो लोट है 5,000 के आसपास हमें मिल जाएगा, पहली चीज।
दूसरा क्या होगा, जब लॉट साइज छोटा होगा तो ऑलमोस्ट यहाँ पे हमारे जो लॉस रहेगा पर ट्रेड के अंदर वो ऑलमोस्ट 700-800 के आसपास रह जाएगा। तो कहीं ना कहीं पे हमें जो कैपिटल हमारी है तो उसके अकॉर्डिंग हमारा जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मैनेज करने में हमें आराम से आसानी होगी। तो अकॉर्डिंग टू दिस अगर हमारे 15,000 कैपिटल है तो हमारा जो लॉस है पर ट्रेड के अंदर 5% के आसपास आएगा। तो ये नॉर्मल लॉस मैं इसको मानता हूँ। स्टार्टिंग फेज के अंदर हम इस लॉस को वो इतना ग्रैब कर सकते हैं, मान के चले कि इसको हैंडल कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि ज़्यादा बड़ा हमें कोई लॉस हो जाएगा। तो इसका जो है कि नए ट्रेडर को ज़्यादा बेनिफिट रहेगा BANKNIFTY के अगर लॉट्स रिवाइज हो गए। अकॉर्डिंग टू मी ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, ऐसा नहीं कि हाँ होगा ही होगा, ठीक, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। क्योंकि देखो मार्केट के अंदर मोस्टली जो ट्रेडर्स रहते हैं ज़्यादातर लोग यहाँ पे सीख के नहीं आते। वो क्या देखते हैं, मार्केट ऊपर जा रहा है ऊपर जा रहा है कॉल बाय कर लेते हैं, मार्केट नीचे जा रहा है जी नीचे जा रहा है तो वो पुट बाय कर लेते हैं, ठीक। जो बंदा सीख के आ रहा है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को सीख के आ रहा है, हर चीज को सीख के आ रहा है प्रॉपरली, उन बंदों के लिए यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को प्रॉपरली मैनेज करना ईजी हो जाएगा, उनको लॉसेस कम होने शुरू हो जाएंगे। तो बाकी अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं तो आप मुझे डीएम कर सकते हो, कमेंट्स के अंदर बता सकते हो। आपको वीडियो ये कैसा लगा आप कमेंट्स के अंदर जरूर बताइए। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट्स रहते हैं मैं ट्राई करूँगा कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको फ्री कंसल्टेशन सेशंस प्रोवाइड करूँ, जो भी हो सके मेरी तरफ से आपको प्रोवाइड करने का मैं ट्राई करूँ, ठीक। बट आपके जो भी डाउट्स आते हैं तो मैं उसके ऊपर जरूर वीडियो बनाऊंगा, तो आप उन कमेंट्स के अंदर मुझे जरूर बताइए कि जो जो आपको दिक्कतें आ रही हैं उसके आपको सोल्यूशन मैं वीडियोस के ऊपर दे पाऊँ। बाकी यार thank you so much for watching video, thank you best guys.